हेलो दोस्तों आज हम अन्वाक्सिंग करेंगे एक बहुत ही पावरफुल फोर चैनल एमिफायर की हाईपर सोनिक की तरफ से आने वाला फोर चैनल एमिफायर है आज हम इसकी अन्वाक्सिंग करेंगे आज मैं आपको इसका पूरा रिब्यू दूँगा तो किरपे करके दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखें वीडियो के बीच में या लाश्ट में मैं आपको दोस्तों इसका प्राइज भी बताँगा उससे पहले दोस्तों जो चैनल पे नए है चैनल को सस्क्राइब कर लें और साइड में लगे बैल आइकन को प्राइज कर लें ताकि इस तरह की नोड़ीज वाली वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँ उसकी नौटफिकेशन मील आपको सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों आप वीडियो को देख पहें चलिए दोस्तों वीडियो को चुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप यह देख लिए कुछ इस तरह का हमारा यह बॉक्स है और बॉक्स में लिखियो इस स्पेसिफिकेशन चलिए मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले यहाँ पर हमें हाइपर सोनिक देखने के लिए मिल जाता है और B2L की यहाँ पर यहाँ पर लिखाओ है फॉर चैनल हाई पावर मोस्पेड और पावर सप्लाइ कार एंप्लिफायर और यहाँ पर लिखाओ है सुटेवल इंट्रो फोर ओम स्टिर्यू एंड ब्रीज एंप्लिफायर मोडल्स और यहाँ पर इसकी प्रोटक्षन के बारे में दिखायाँ गा 14.8 बोल्ट तक power supply पर चल जाएगा और यहाँ पर full aluminium जो इसका design है दोस्तो fully aluminium से बना हुआ है तो चलिए दोस्तो कुछ इस तरह का हमारा देखने में box है जैसे कि आपने देखे विलिया और सभी तरह इसकी यही specification लिखाई गई है जल्दी से मैं आपको जल्दी से आपको मैं इसको unbox करके दिखा देता हूँ तो कुछ इस तरह का यह box है यहाँ से खुलता है चलिए मैं इसको सबसे पहले amplifier को बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ पर जो packaging है वो काफी अच्छी दी गई है क्योंकि इस box के अंदर एक और box है चलिए मैं इसको side up मैं रख देता हूँ और यहाँ पर है हमारा एक 4 channel amplifier का box और चलिए मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ और हमारा जो amplifier है वो एक polythine में pack है और दोस्तों जो amplifier का weight है वो काफी ज़्यादा है जो कि एक अच्छी amplifier की निसानी है कुछ इस तरह का amplifier हमें देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पर हमें polythine में एक यहाँ पर mountain screw देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पर दो fuse देखने के लिए मिल जाता है चलिए मैं इसको भी side में रख देता हूँ और यहाँ पर है इसका warranty guard, चलिए इसको भी side में लग देता हूँ और यह है दोस्त इसकी user manual और दोस्तो जो इसका design है वो काफी प्यारा design है जैसे कि आप देख भी बारे हो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा दोना दरब इसकी जो hitsing है वो बाहर दिखाई गई है और यहाँ पर mount करने के लिए haul भी दे गए है इससे पहले दोस्तों मैंने एक बहुत ही powerful 4 channel amplifier की unboxing की थी link उसका आपको description में देखने के लिए मिलेगा और अगर दोस्तों आपको sony के 4 channel amplifier की unboxing देखनी हो तो उसका भी link आपको description में देखने के लिए मिलेगा चलते हम इसकी back side में back side में जैसे कि आप दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हो सबसे पहले हम यहाँ पर black color की body देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर heat sink के लिए हमें कुछ haul देखने के लिए मिल जाते है और यहाँ पर है हमारा sticker देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर no guarantee of seal break दोस्तों आपको जो इसकी शील है वो ब्रेक नहीं करनी है नहीं तो बारंटी वाइड हो जाएगी और मेरे भाई आगर इस फोर चैनल ए्मल को सक्राइब जरू कर लेना रजेा है हमार हमें सबसे पहले hpf औल k GPA यहाँ पर मोड़ देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों इसकी फिरकर इंचे की रेंज है वो दिखाई गई है 120 से 3 पिलो हर्च तक जाता है और यहां पर HPF LPF की 9 है जिसे आप 50-60-200 हर्च तक ले जा सकते हो और यहां पर जो हमारी बेस बढ़ाने के लिए 12 dB, 6 dB और 0 dB देखने के लिए मिल जाता है और यहां पर इसकी जाता है यहां पर आप फुल में जला सकते हो यहां फिर है और यहां पर दोस्तों हमारा गेन है यहां यहां पर HPF की 9 है दो LED है एक प्रोटक्शन की एक पावर की चलिए दोस्तों अब मैं आपको दूसरी साइड ले चलता हूं दूसरी साइड जैसे कि आप देख भी पा रहे हो जो इसकी टर्मिनल की क्वालिटी है बो भी काफी जबर इस देखने के लिए मिल जाती है और यह MN Channel की वहां ब्रिच कर सकते हों ओवरल देखने में दोस्तों काफी अँच्छ कोई इसको खरीदना चाता हो तो description में मैंने इसका link दिया है आप वहाँ से भी जाते खरीज सकते हो और रही बात दोस्तों इसके price की जो offline market में इसका price है वो 4500 रूपय आपको देखने के लिए मिलेगा 4500-5000 की range में आपको easily ये देखने के लिए मिल जाएगा क्योंकि जो price है दोस्तों थोड़ा बहुत उपर नीचे होता रहता है अभी की जो current price है वो इसकी 4500 रूपय है और आप इस amplifier को टेक्टर पर या फिर कार में कहीं पर भी स्टमाल कर सकते हो और दोस्तों जो sound quality है इसकी वो एकदम जवरजस्त है और यहाँ पर जैसे कि आप देख भी पारण जो heat sing है वो काफी तखडी देखने के लिए मिल जाती है जिससे दोस्तों हमारा जो amplifier है heat नहीं होगा जल्दी सा protection mode में नहीं जाएगा तो दोस्तों वीडियो तो आज की इतनी थी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और जो नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में लगे बेल आइकन को प्लैस कर लें ताकि इस तरह की knowledge वाली वीडियो जब भी माप लोड़ करू उसकी notification मिल आपको सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों आप वीडियो को देखता हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत